वेल्कम पेक्ट वीवर्ट तक्स्विला चैनल में आपको खुश्यामदीद तो आज की इस वीडियो के अंदर हम प्रॉपर केड़ेंस ब्लॉग को यूज करते हुए देखेंगे कि किस तरह हम एक वर्डप्रेस साइट बनाते हैं और उसके अंदर हम स्टार्टर टेंपलेट करके उसको कस्टॉमाइस करते हैं जैसा कि आप ़ोग को स्क्रीण पर नदर आ रहा है आप लोगों कंट्स क्रिंपो पेस्ट शेप्र सेक्षन नदर आ रहा है न के इलावा अगर हम ब्लॉग सेक्शन के उपर जाएं तो हम लोग देखेंगे किस तरह हम इस तरह का ब्लॉग सेक्शन अपना बना सकते हैं और अगर मैं कोई पोस्ट ओपन करता हूँ तो यहां पर मेरे पास अपने ब्लॉग की यह जो पोस्ट आ रही है इसको हमने किस तरह यहां पर edit किया और किस तरह हमने यह सारी चीजें लगाई हैं तो यह सारी चीजें हम आज की वीडियो में देखने वाले हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात कहना चाहूंगा कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीज कीजेगा और चैनल के ऊपर आपको मजीद इसी तरह की वीडियो मिलने वाली हैं चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस कोई भी वर्टपैस वेबसाइट स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको रिक्वाइड होता है होस्टिंग एन डुमेंड और फ्र होस्टिंग डुमेंड मैं हमेशा दो ही होस्टिंग करता हूं एक नेंचीप सेकिंड होस्टिंग लेकिन यह तोनों depend करती हैं अपने अपने फीचर्स की वजा से आप लोगों को link description में मिल जाएंगे अगर description में ना मिलें तो आप simply यहां पर आजेगा browser के अंदर यहां पर आकर search कर लेजेगा go के बाद आपने slash डाल के अगर तो आप name chip बाय करना चाते हैं तो यहां पर लिखेंगे name chip ठीक है और अगर आप hostinger की hosting बाय करना चाते हैं तो यहां पर लिखेंगे hostinger इसका फाइदा क्या होगा इसका फाइदा आपको यह होगा कि आप लोगों को कपन कोड applied मिल जाएंगे और आप लोगों को discount मिलेगा और मुझे क्या फाइदा होगा मेरे affiliate link से आप buy करेंगे तो आप लोगों को तो कुछ भी एक्स्रा नहीं pay करना पड़ेगा लेकिन यह मुझे help करेगा इस channel को free of cost run करने में और grow करने में तो right now हम चलते हैं name chip के उपर क क्योंकि मैं personally recommend करता हूं कि name chip की hosting easy to use है तो आप लोग name chip की hosting से start ले सकते हैं आप लोगों के पास name chip open हो जाएगा यहां से आप लोगोंने hosting के अंदर जाने है shared hosting के plan के अंदर आ जाने और simple short से method के साथ आप लोगोंने यहां से अपनी location select कर लेनी है मैं जालतर USA select रहता हूं त जोन सा है यह stellar business यह stellar plus आप इन दोनों में से कोई भी बैकर सकते है right now हम stellar plus के उपर जा रहे हैं जो के 26.16 जोन सा है first year होगा renew के अंदर आपको 75.88 पर year pay करने होगे right now मैं इसको get started के उपर click करता हूं ठीक है और यहां पर मैं new domain एक search कर लेता हूं तो domain name मेरा होगा okay मैंने यहा available होगा तो मुझे यहां पर show करवा देगा मैं इसको select कर लेता हूं select करने के बाद connect to hosting के उपर click कर देता हूं जैसी मैं इसके उपर click करूंगा right now मेरा जो total expense आ रहा है वो 31.82 डॉलर आ ठीक है तो मैं इसको add to cart करके next click के उपर click करता हूं क्योंकि हमारे हैं इसके अंदर hosting के भी charges या domain के भी charges जोन से हैं वो add हो चुके हैं और हमें दोनों के दोनों जोन से हैं totally यहां पर available मिल जागए 31.82 डॉलर के अंदर हमें एक one year के लिए hosting मिर रही है उसके इलावा हमें domain मिर रहा है and सारी चीज़ें यहां पर मिर रही है so right now अगर आप लोगों के पास यहां पर बाद मैं यहां पर अपना account create करके इसको buy कर लेता हूं after buying आप लोगों को name chief की तरफ से एक email receive होगा जो के आप लोगों को कुछ इस तरह का नजर आएगा इसके अंदर आपके यहां पर hosting package detail आ रही है जिसके अंदर stellar plus business है आपका domain name आ रहा होगा start date और server host name even though सारी चीज़े आ आप लोगों को यहां पर नदर आ रही होंगी so अब आप लोगों को चीज जो चाहिए वो यहां पर चाहिए आप लोगों को सी पैनल details नीचे जब आप इस email को scroll करेंगे आपको सी पैनल details मिल जाएंगी तो so अब हम अपने सी पैनल में login करते हैं और आगे बढ़ते हैं अब मैंने सी पैनल को access कर लिए मेरा सी पैनल यहां पर login हो गया आपको राइट साइड पर सारी general information मेरी है और लेफ साइड पर सारी चीज़े बेरी है right now हमें जो काम है वो यहां पर हमें soft close app installer से काम है तो मैं इसके ओपर क्लिक करता हूँ ठीक है यह आपको सब से ओपर मिल जाग होगा चैसे मैंने install के ओपर क्लिक किया अब यह मेरे पास installation setup इसका आ चुका है तो right now मैंने यहां पर क्या किया चूज installation URL के अंदर यहां पर आपने https ही रखना है ठीक है आगे आपका डुमेन आ रहा है जो डुमेन आप attach करना चारहें जैसे के point learn dot xyz domain है मेरा इन directory को आप empty र लगाते हैं तो वह आपका उस directory के अंदर जो है डुमेन इंस्टॉल होगा तो यहां पर latest version आपने select कर लेने हैं नीचे आ जाते हैं यहां पर कुछ site settings आ रही है site name my blog site description my wordpress blog इसको रहने देते हैं admin account के अंदर आते हैं और यहां पर आकर मैं यहां पर admin username लिखता हूं जो कि मै अपना email लिख देता हूं for specific reasons ठीक है उसके बाद मुझे यहां पर choose language करना है तो English language यहां पर किसी चीज़ को नहीं चेड़ेंगे सब कुछ वैसे रहने देंगे और simple install के ओपर click कर दूँगा तो यह मेरे पास installation start हो जाएगी यह से installation start होगी आप लोगों को यह कुछ इस तरह क data देखने को मिलेगा तो right now हम वेट करते हैं कि installation complete हो जाए तो हम तब ही आगे बढ़ पाएंगे first of all हमने hosting and domain buy किया then हमने यहां पर wordpress भी install कर लिया है wordpress को install होते वे थोड़ा सा time लगेगा लेकिन जैसे यह install हो जाए आप लोगों को कुछ इस तरह का section देखने को मिलेगा congratulations the software was installed successfully wordpress has been successfully installed at और इसको मैं open करके देखता हूँ कि आया मेरे पास wordpress install हुआ है या नहीं तो जैसे मैंने open किया तो यहां पर देखे my blog लिखा रहा है sample page and यह wordpress का by default data आ रहा है तो मैं इसको WPA admin panel के उपर जाकर login कर लेता हूँ ताकि मैं इसको proper तरीके से access कर पाऊ यहां तक हमारा cpanel का का काम खतम हो गया तो मैं cpanel tap को close कर दूँगा dashboard हमारे पास open होकर आ गया और हमारे पास यहां पर हमारा wordpress install होकर आ गया तो यह basically हमारा जो first setup है वो यहां पर complete हो चुका है so guys अब हम wordpress dashboard के अंदर अपने कुछ basic settings करेंगे basic settings में के जो wordpress dashboard के अंदर आपको हर website के लिए करनी चाहिए setting right now मेरे पास यहां पर blog open होकर आ चुकर मैं इसको dismiss करता हूँ यहां पर मैरा dashboard सारा आ रहा है और यह चीज़े आ रही है सबसे पहले आपने चले जाने settings के अंदर और general के अंदर आ जाने जो basic settings है हम उनको चलते हैं तो यहां पर मैं जो blog मिनाना चाहरा हूँ मैं उस blog का name और taglines वोगरा यह सारी चीज़ें सोच के रखूँगा पहले से ताके मुझे बाद में किसी किसम की problems ना हो ठीक है तो यहां पर general settings के अंदर हमारे पास सबसे पहले जो चीज़ आ रही है वो आ रही है site title तो मेरे site का title जो उनसा है वो मेरी website का नाम ही होगा that is point learn ठीक है मैं जैसे जैसे इसको यहां पर change कर रहा हूँ तो यह यहां पर भी change हो रहा है that's perfect मुझे इससे कोई issue नहीं है tagline आप अपनी लिखेंगे तो यह in a few words explain what the site is about और tagline जो नसी है यह आप लोगों की site की छोटी सी description होती है तो मैं यहां पर करता हूँ simple ऐसे का देत है क्योंकि इसमें point learn आ रहा है get more to learn यह मेरी एक tagline यहां पर बन चुकी है बाकी मुझे किसी चीज़ को यहां पर छेड़ने की जरूरत नहीं है time zone वगरा अगर आप change करना चाहते हैं तो कर सकते हैं otherwise save changes कर देंगे so सबसे पहले changing हमने की general के अंदर आने के बाद अपनी site का name change किया इसका फाइदा क्या होगा कि इसका फाइदा यहां पर हमारा title भी change हो जाएगा अगर मैं यहां पर आगा refresh करता हूं तो देखिएगा ठीक है यह देखिए point learn get more to learn जो चीज़ हमने लिखी थी वो यहां पर आगई यहां पर उपर भी हमारा domain name जो था है वो change हो चुका है एक चीज़ यह करने के बाद next हमने चले जाना है परma links के अंदर परma links के अंदर आने के बाद मैं इसको post name के उपर click कर दूँगा ताकि जितने भी मेरे परma link बने वो post name के साथ बने और इसको save changes कर दूँगा थर्ड number पर reading के अंदर आ जाऊँगा यहां पर आप लोगों को जो settings करनी है वो हम बाद में करेंगे अभी के लिए हम छोड़ देते हैं writing के अंदर आने के बाद नीचे scroll करूँगा यहां पर option है update services ठीक है इसके अंदर यहां पर आपको एक link मिल जाएगा आपने इस link के services अगर मैं इसी को google में भी search का लूँ तो मुझे इससे ज्यादा services भी मिल जाएंगी यहां पर कुछ basic services है लेकिन मैं कुछ ज्यादा services चाहता हूँ तो मैं यहां पर google के अंदर search करूँगा यह github वाला link मैं open का लूँगा as you already see के मैंने इसको बहुत दफाँ open किया हूँ है तो वह आपके in services के उपडेट करवा देगा इसको मैं save करता हूँ सारे यहां पर मैंने paste करके save कर दिये यह basic settings है इसका effect आपको site के उपर नदर नहीं आएगा लेकिन इसका effect होता है so यह चीज़े होगी then हमने चले जाना है post section के अंदर all post के अंदर और इन सारी post को मैं move to trash करके apply कर दूँगा same इसी तरह media के अंदर अगर कोई media होगा तो उसको move to trash कर दूँगा and pages को भी move to trash कर दूँगा ताके मेरी site totally base पे totally यह उनसी है वो clear cut यहां पे बिल्कुल empty हो जाए then appearance के अंदर चलते है themes के अंदर चलते है pages के बाद और यहां पर जितने extra themes है ना हम इनको खत्म कर देंगे खत्म करने से mean मैं इसके उपर click करता हूँ और delete के उपर click कर देता हूँ okay कर देता हूँ then इसी तरह जो दूसरा theme होगा activated theme के इलावा जितने themes है मैं उनको खत्म कर दूँगा तो अब हमारी side जो नसी है वो totally empty हो चुकी है यहां बाद हमें कुछ भी देखने को नहीं मेरा and directly directly हमारी side है तो इन सब के पाद जो चीज़ हमें करनी है वो हमें करनी है post section के अंदर जाकर minimum 10 post करनी है 10 post करने का मकसद क्या है इसका मकसद यह होगा ता कि जब हम अपनी side को design कर आ रहे हों तो हमारी side एक proper look दे post करने का तरीका जल्दी जल्दी मैं बता देता हूँ आगे हम detail में भी देखने वाले है इससे पहले भी आपको videos के अंदर बता चुका हूँ आप लोग जाकर यह videos देख सकते हैं जो के आपको description में भी link मिल जाएगा और यहां पर आई का button आ करने वाले हैं ताके हम अपनी site को proper तरीके से कस्टोमाइज कर सकें तो यहां पर मैंने अब कुछ sample post कर ली हैं जो कि 17 पोस्ट है और आप लोगों को कुछ इस तरह की नदर आ रही है different post है कोई इसमें data नहीं है रेंडम ली से data जों से इनमें collect किया गया and doesn't matter के इसमें क्या क चीज़े हैं हमें just post है यह थी for designing purpose तो यहां तक हमारी important चीज़ें complete हो गई है आप लोगोंने क्या करना है अब हमारी बारी आती है थीम installation की तो थीम installation के लिए आप लोगोंने google के अंदर सर्च करना है touchvilla.com slash go slash cadence हम cadence को use करेंगे cadence का theme और cadence के blocks भी तो अभी के लिए हम touchvilla.com slash go slash cadence के उपर जाते हैं इसके उपर जाने के बार लिंक आपको description में भी मिल जाएगा आप लोग वहां पर भी जा सकते हैं तो cadence WP बहुत ही amazing theme है आप easily इसको edit कर सकते हैं इसके blocks को edit कर सकते हैं even do is के अदर मज़ीद आपको option मिल जाएंगे आप लोग get cadence के उपर क्लिक करके जोंसा है cadence को buy भी कर सकते हैं so first of all तो आप इसको try कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसको buy कीजिएगा आप लोगोंने यहां पर नीचे full नीचे scroll करना है यहां पर आ रहेगा cadence theme आप लोगोंने cadence theme के उपर क्लिक कर देने है so right now आप लोगों के पास यह कुछ इस तरह का नज़र आ रहा है यहां पर option है try cadence for free now आपने इसके ऊपर क्लिक करना है जैसे यहां पर option आज रहा है download for free आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे and आप लोगों को यहां पर अपना email address लिखना है ठीक है मैं अपना email address लिख देता हूँ क्योंकि अगर आप वैसे भी करना चाहें तो आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं लेकिन अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे सब्सक्राइब और डाउनलोड पर तो आपके पास यह सारी चीजें एक साथ आजाएंगे और आप इनको डाउनलोड कर पाएंगे तो यह देखिये थैंक्स पर डाउनलोडिंग यहाँ पर आप लोगों का आप्शन है यह दाउनलोड विल बिगन शॉटली मेक शूर तो अलाउनलोड विल ब्रोजर इनको ब्रोजर आउनलोड प्लीज ग्लिक दा फॉल्विंग लिंक तो राइट नाउ मेरे पास सारी डाउनलोडिंग स्टार्ट होगी है तो तीनो मेरे पास डाउनलोड होकर आगय है तो फ़स्त हम cadence का जो theme वगरा है यह open कर लेते हैं So right now मेरे पास यह तीनो के तीनो डाउनलोड होकर आ गय है तो अब हम इनको install कैसे करेंगे यहां तक काम ok हो गया अब हम लोग यहां पर आएँगे अपने wordpress dashboard के अंदर है appearance के अंदर आ जाएंगे और themes के अंदर आ जाएंगे बहुत simple सा तरीका है themes के अंदर आने के बाद यहाँ पर उपर देखें तो आप लोगों को add new का button नजर आ रहा होगा आप लोगों ने इसके उपर click कर देने add new के उपर click करने के बाद अब हम upload theme के उपर click करेंगे जैसे ही upload theme के उपर click करेंगे यहाँ पर आ जाएगा choose file तो मेरे पास यह जो cadence 1.1.27 आ रहा है मैं इसको drop and drag कर दूँगा यह choose file के अंदर जैसे ही मैंने यहाँ पर किया तो यह देखे हो जाएगी theme installation के बाद आपने simple इसको activate कर लेना है ठीक है तो यह चीज़ समझना यहाँ पर ज़रूरी है के cadence का theme ही हम क्यों use करें एक तो बहुत ही lightweight theme है और आपकी site को एक proper वो look देता है जो के आपको required होती है right now man जैसे ही अपने theme को activate करने के बाद site को visit किया मेरी site कुछ इस तरह की आप लोगों को show भी होने लाग गया तो starting से ही आपकी site की एक अच्छी look बन गया है आपकी site एक perfect look दे रही है तो हम इसी चीज़ को लेकर आगे भी चलेंगे तो यहाँ तक तो काम हो गया इसके बाद हमने जो दो plugins डाउनलोड की हैं उनको भी हम add new के अंदर जाकर कर लेंगे plugins के अंदर add new के उपर क्लिक करेंगे upload plugins के उपर क्लिक करेंगे और एक एक करके मैं इन दोनों को यहाँ पर ले आता हूँ पहले cadence blocks को मैं install कर रहा हूँ cadence blocks क्या है cadence blocks आपको allow करता है कि आप अपनी post के अंदर blocks को use करते वे उसको amazing look दे सकें उसके उपर amazing तरीके से effects लगा सकें या उनके साथ काम कर सकें इसको मैं simply यहाँ पर activate plugin के उपर क्लिक कर देता हूँ same इसी तरह आप लोगोंने दूसरा plugin जो है cadence started templates उसको भी यहाँ पर install का लेना है ठीक है अभी मैंने इसको install किया तो यह मेरे पास open होकर आ गया यह यहाँ पर upgrades का भी option देड़ा है अगर आप upgrade करना चाहते हैं तो okay otherwise आप लोगों को update करने की भी जुरूरत नहीं है यहाँ तक ही हमारा जोंसा है काफी हाथ तक काम हो जाएगा so let's suppose अब मैंने next plugin इंस्टॉल करना है plugins add new के ओपर click करता हूँ ठीक है directly directly upload plugin के ओपर आ गया और यहाँ पर cadence starter templates को भी मैं import कर लेता हूँ ठीक है इसका फाइदा किया है हमें बनी बनाई कुछ templates मिल जाएंगी जिनको हम easily edit कर पाएंगे ठीक है इसको भी मैं activate plugins के ओपर click कर देता हूँ and so on हमारा basic जो purpose है वो यहाँ पर complete हो गया हमारे theme install हो गया कुछ plugins install हो गये and इसका हमें ये benefit होगा कि हमारी जो site है वो proper तरीके से एक अच्छी और amazing look देना start हो जाएगी जिसको हम बाद में मज़ीद customize करने वाले हैं तो right now हमारे पास यहाँ तक यह चीज़ें हो चुकी है अब हम affiliate blog बना रहे हैं तो affiliate blog बनाने के लिए भी अभी हमें मज़ीद चीज़ों की जरूरत होगी तो गाइस अब हम अगर parents के menu में चाहें तो यहाँ पर हमें एक और चीज़ देखने को मिल जाएगी starter templates यह हमने cadence के starter templates install किया plugin उसकी वज़ा से यहाँ पर हमें show हो रहे हैं तो मैंने just इसके ओपर click किया यह मैं जिसे पूछ रहा है यह जो by default उसका block builder है हम उसी को use करना चाहरे है तो यहाँ पर अब हमें इसने load करके दिखा दिये हैं जिसमें free and pro सारे option मजूद है मैं simply यहाँ से उपर filter के अंदर क्लिक करता हूँ और free only के उपर क्लिक कर देता हूँ ताके जो हमारे सिरफ free वाले templates हैं जिस्ट हमें वही शो हो जो के हम import करके उसके उपर काम भी start कर सेगे तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज्यादा templates देखने को मिल जाएंगे और आप इनको edit भी कर सकते हैं अभी के लिए तो हम starter template को ही use करने वाले हैं लेकिन in future अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं आप लोगों को proper एक complete video बना कर दिखा दूँगा जिसके अंदर by scratch आप जो है अपना एक अलग से theme बना सेकेंगे cadence blocks को use करते हुए so right now मेरे पास यहाँ पर बहुत ही ज्यादा यहाँ पर देखिए कि different चीजें जो उसे हैं वो show हो रही है और different templates show हो रहे है तो मैं यहाँ से एक template choose कर लूँगा पहले तो मैं यहाँ से जो choose किया है वो है यह agency वाला ठीक है मैं इसके ओपर click करूँगा तो यहाँ पर optional change color scheme का भी option आरहा है तो आप color scheme भी यहाँ से change कर सकते हैं जो आपको चाहिए आप लोग वो यहाँ से import कर सकते हैं it's totally totally up to you जैसे आपको services जैसे color scheme आपको पसंद है आप वो यहाँ से select कर सकते हैं ठीक है so right now मैं यहाँ से color scheme select कर लेता हूँ जो के मुझे ठीक लगती है ठीक है and I think so it's perfect यह green वाली जोंची है ज्यादा बेतर लग रही है तो आप लोगों के उपर depend करता है तो मैं यही select करता हूँ blue वाली and नीचे change font आ रहा है ठीक है तो यहाँ से आप font भी change कर सकते हैं लेकिन right now हमें इन चीज़ों की जूरत नहीं है तो मैं यहाँ पर full site के उपर option के उपर click करूँगा तो यहाँ पर मेरे पास आ रहा है import details यह import details है advanced settings के अंदर import customer आ रहा है import content आ रहा है तो मैं करता हूँ यहाँ पे subscribe and import का option आ रहा है तो मैं इसको accept करके subscribe and importing के उपर भी click कर सकता हूँ या skip and importing के उपर भी क्लिक कर सेता हूँ तो in my opinion subscribe and start importing के उपर क्लिक कर दीजिएगा तो आप लोगों का importing content जो है वो start हो जाएगा so it will get some time, it will take some time and उसके बाद अब आपकी जो site है वो finished हो चुकी है view your site का option यहाँ पर आ चुक है तो simply मैं अपनी site को visit करता हूँ कि क्या changing आई है तो right now आप लोगों की site कुछ ऐसी नदर आ रही होगी don't worry हम अभी इसको proper त्रीके से edit करेंगे यहाँ पर आपका blog का page भी बन चुक है and यहाँ पर आप लोगों की सारी जितनी आप लोगों ने post की ही है वो भी सारी आप लोगों को show हो रही है amazing अभी हम यह सारा customize भी करेंगे don't worry आप लोग ठीक है इस चीज़ के उपर आप लोग ना देखें कि अभी यह सारी चीज़ें किस तरह नदर आ रही है आपका home page एक proper तरीके से design होकर आ गया जिसको हम अभी edit भी करने वाले है नीचे आते हैं तो हमारे पास सारी details भी आ रही है same इसी तरह हमारे पास यहाँ पर contact का page भी बनकर आ गया है about का page भी बनकर आ गया और services का page भी बनकर आ गया तो हमें बहुत सी जो कहलें के चीज़ें बाद में करनी थी आती उसे हमारे पास by default पहले से बनकर आ गया है ठीक है आप लोगों को form बनाने की ज़रूरत नहीं आप लोगों को मजीड चीज़ें जोंसिया करने की ज़रूरत नहीं है same आप लोगों को पास काफ़ी चीज़े आ गया है तो अब हम इन को edit करते हैं इनOn Brooke अपने accordingly अरेंच करते हैं So guys, customization स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ चीजें बता दूँ कि ये आपका home page जोन से ये stem एक page है मैं अगर यहां से settings के अंदर आता हूँ और यहां से मैं reading के अंदर आ जाता हूँ जिसके अंदर आप edit page के section के अंदर जा सकते हैं लेकिन इससे पहले हम यहां पर customize के अंदर जाएंगे कस्टमाइज के अंदर हम क्यों जा रहे हैं क्योंकि हम जो by default settings है जो के पूरे के पूरे block के उपर हमें नदर आने वाली है हम सबसे पहले उन settings को adjust करेंगे या उन settings को करेंगे कस्टमाइज के अंदर क्लिक करने के बाद आपके पास different options आ रहे हैं सिम उसी दरा सबसे पहले colors and font का option आ रहे हैं जिसके अंदर आपको colors के अंदर आपको different color sections देखने को मिल जाएंगे और आप इनको यहीं से edit भी कर सकते हैं जैसे कि link style आपका क्या होगा जैसे कि मैं कोई भी specific link है आपकी site के अंदर उसके अंदर आप क्या चीज़ें चाहते हैं या वो किस तरह show होगा यह सारी चीज़ें आप लोग यहाँ से edit कर सकते हैं ठीक है आपके पास यहाँ पर palette 2, palette 3 का भी option मजूद है जिसको आप अपने accordingly adjust भी कर सकते हैं लेकिन right now buttons के अंदर चलते हैं तो आपके पास buttons की settings आ रही हैं कि buttons का background color क्या होगा text color क्या होगा किस तरह वो show होगी या चीज़ें कैसे कैसी होगी तो यह सारी चीज़े जोंसी हैं यह आप लोग अपने तरीके से edit कर सकते हैं adjust कर सकते हैं टाइपोग्राफिक के अंदर आपको वो ही fonts के option लेने को मिल जाएंगे जो के आप लोग change कर सकते हैं जैसा कि मैं यहाँ पर blog section के अंदर चलता हूँ और यहाँ पर मेरे पास कोई भी मैं एक post open कर लेता हूँ इसके अंदर यहाँ पर यह heading आ रही है और इस heading का font आप लोग यहाँ से change कर सकते हैं तो let's suppose मैं इसका font करता हूँ pop-ins के अंदर तो यहाँ पर simple मैं pop-ins के ओपर click करूँगा तो यह देखें यहाँ पर pop-in apply हो गया है and आपका अब heading font जो भी होगा वो pop-in के अंदर होगा same इसी तरह आप हर एक चीज़ का font भी change कर सकते हैं बहुत easy to customize है यह ठीक है and अब हम बात करते हैं header के अंदर तो header हमारा यहाँ पर आ रहा है header basically यहाँ पर दो तरह के एक है transparent header और एक है simple header is time हम जो edit कर रहे है वो simple header कर रहे है यहाँ पर logo का section आ रहा है मैं इस logo के section के अंदर जाता हूँ तो यह simple header का logo आ रहा है यहाँ पर आप change logo के उपर click करके files यहाँ पर upload कर सकते हैं तो मेरे पास यहाँ पर 3 icon है मैं उन 3 icons को लेकर आता हूँ तीन आइकोन मैंने क्यों रखे हैं तीन आइकोन मैंने इसलिए रखे थे ताके मैं इसको बरवक अपने कलर के accordingly एडिट कर सकूँ एक black कलर में है एक blue कलर में है और एक white कलर में है तो मैं चाहता हूँ कि जो simple header है इस time उसके अंदर ये blue कलर का apply हो तो मैं इसको select कर देता हूँ ठीक है skip cropping के उपर click कर देता हूँ तो ये देखें अब हमारा ये book का sign यहाँ पर आ चुका है logo की विर्थ होगर आप यहाँ से select कर सकते हैं उसके इलावा यहाँ पर logo layout आ रहा है जिसके अंदर आप simple logo को select कर सकते हैं आपका logo आएगा logo and title को select कर सकते हैं logo, title and tag line जिस option को मर्जी आप click करना चाहें कर सकते हैं और इनको भी आप यहाँ से styles भी दे सकते हैं यह देखें different styles आपको देने को मिल जाते हैं और आप अपने accordingly उनको styles भी दे सकते हैं तो it's totally totally up to you कि आप इसको किस तरह करना चाहें मैं इसको by default logo and title पे और title के उपर click करता हूँ यह आपका title आ रहा है and so on यहाँ पर आपका site icon देखने को मिल रहा है मैं अगर इसके उपर click करता हूँ तो यह आपका site icon है इसको भी मैं change image के उपर click करके अपना जो मैंने site icon अपलोड किया है उसको select कर देता हूँ और skip cropping के उपर click कर देता हूँ ताकि यह site icon भी मेरा change हो जाए यहाँ तक काम हो गया अब जो हमारा home के उपर मैं जाता हूँ ठीक है जो हमारा transparent header है वो हमारे home के उपर apply हुआ हुआ है तो इसके अंदर देखें के हमारा logo यहाँ पर change नहीं हुआ तो उसके लिए हम header के अंदर चलते है यहाँ पर नीचे आते है जो transparent header का option मजूद है मैं इसके उपर click करूँगा और अब change image करके मैं यहाँ पर white वाली image को choose image कर दूँगा तो यहाँ पर देखेंगा के हमारा logo यहाँ पर भी change हो जाएगा अब यहाँ पर देखिए तो टोटली आपके अपनी site को जिस तरह की आप look देना चाह रहे थे वैसी look आपने दे दी आपने हों को यहाँ पर चीज़ें नजर आने लाग गए है तो यहाँ पर एक चीज़ मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर सर्च आइकोन भी उपर शो हो तो सर्च आइकोन को शो करवाने के लिए यहाँ पर प्राइमरी नैविगेशन आ रहा है इस दिर से यहाँ पर मुझे सर्च का यह वाला तो यू लेकिन राइट नौ मुझे यह ठीक लाग रहा है मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ अगेन हम नीचे चलते हैं अब हमारे यहाँ पर यह जो फूटर सेक्शन है हम इसको भी एडिट कर सकते हैं फूटर के अंदर जाता हूँ यहाँ पर कॉपी डाइट टेक्स्ट आ रहा है सेटिंग के अंदर जाकर मैं इस कॉपी डाइट टेक्स को जो उन सा है चेंज कर सकता हूँ या इसके अंदर कोई चीज़ एड़ करना चाहूँ वो मैं यहाँ पर एड़ कर सकता हूँ इसके content alignment को मैं change कर सकता हूँ और सारी चीज़ें यहाँ पर मैं कर सकता हूँ let's suppose मैं यहाँ पर कहता हूँ design by सल्मान server यह text मुझे यहाँ पर नजर आना शुरू हो जाएगा ठीक है तो totally आप इसको link भी कर सकते हैं यहाँ से मैं link करता हूँ ओके अपने blog के साथ मैंने इसको link कर दिया और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर शो होने लग जाएगा यह सेम आपका footer icon आ रहा है यहाँ पर अगर आप social icon शो करवाना चाते हैं चीज़ें शो करवाना चाते हैं तो यह सारे option आपके पास मुझूद है जैसे कि मैं यहाँ पर social icon को रखता हूँ तो यह देखे social icon यहाँ पर आपलाओं को नजर आ रहे है तो it's totally up to you मैं इसको अभी के लिए delete कर देता हूँ और यहाँ पर यह चीज़ हमारे पास show होने लग जाएगी गेम उसी तरह general के अंदर चलते हैं layout को मैं नहीं चेड़ूँगा layout जैसे है by default इसको रहने देंगे scroll to top अगर आप show करवाना चाते हैं तो आप show करवा सकते हैं तो यह यहाँ पर आपको scroll to top का icon भी show होना शुरू हो जाएगा यह देखे यह icon हो आ रहा है इसके उपर क्लिक करके आप scroll to top पे जा सकते है 404 page layout को भी मैं नहीं चेड़ रहा अभी जो हमें main काम है नहीं हमारा यहाँ पर आप social links अपने रख सकते हैं ठीक है performance के अंदर आप इन सारे options को जो है on कर सकते हैं create comes को अगर आप ond करना चाहते हैं तो कर लें otherwise आप इसको off ही रहने दें तो अगर यह हमारा blog section इस टैम आपको शोर है तो इसके अदर अब हम यह अपनी post की setting करने माले है जैसे कि आपको यह post नजर आ रही है अब हम इसको अच्छे तरीके से edit करते हैं मैं customize के ओपर click करता हूँ ठीक है अगेन हम customize के अंदर ही जा रहे हैं ठीक है और उसके बाद अब हम यहाँ पर post page and layout के अंदर आ जाएंगे इसके अंदर में पास single post layout है मैं पहले single post layout को अपर click करता हूँ इसके अंदर यहाँ पर लिखा है show post title ठीक है यह post title layout है मैं अगर इसको यह second वाले के उपर click करता हूँ तो यह देखिएगा changing के आएंगी मैंने second वाले के उपर click किया load हो रहा है तो यह देखिए अब आपका title उपर चला गया है ठीक है चीज़े सारी उपर चलेंगे फीचर डी मैं इस बाद में और नीचे आपकी सारी post आ रही है तो मैं इसको first वाले के उपर ही click करता हूँ कि यह चीज़ first वाली जो उनसी है मुझे ज़्यादा बेतर तरीके से effect करती है तो यह चीज़ आगी देन इसकी post title align को मैं center कर देता हूँ को यह center में मुझे show होगा उसके पाद जो जो चीज़ें आप लोग यहाँ पर show करवाना चाहते हैं उनको check कर सकते हैं यह eye के icon के उपर अगर आप click करेंगे तो यह eye का icon वो चीज़ें show करवा देगा जैसे के इसने अभी show करवा दिया home design उसके अंदर यह हमारी post है breed crams को मैं off कर देता हूँ categories शो करवाऊंगा title नीचे meta जो उनसे वो भी मुझे show करवाना है script को मैं off कर देता हूँ इसके बार मुझे कुछ default post layout मिलती है जैसे के यह first वाली मैं अगर इसके उपर click करता हूँ तो मेरी post का style जों से यहां से totally change हो रहा है आप लोगों को इतना ज़्यादा नहीं लाग रहा होगा लेकिन यह आपका narrow हो जाता है by default आपका narrow होता है लेकिन यह जब आप इसके उपर click करते हैं बढ़ जाता है इसके बाद है full width अगर आप इसके उपर click करते हैं तो यह देखिएगा full width हो जाएगा ओके अब आपकी post कुछ ऐसी नदर आ रही होगी then sidebar के साथ left side पे भी sidebar आ सकती है right side पे भी आ सकती है तो यह देखिए left side पे sidebar आ आएगी तो कुछ इस तरह का show करवाएगा right side पे sidebar आएगी तो कुछ इस तरह का data आप लोगों को देखने को मिल जाएगा तो मैं by default वाले के इसके उपर click कर देता हूँ अब हमाई content style भी देखने को मिल जाता है अगर मैं इसके content style को unbox के उपर click करता हूँ तो यह कुछ इस तरह का नदर आएगा यह देखिए और अगर box के उपर click करता हूँ तो यह proper box shape के अंदर यह blocks के अंदर बन कर आ जाएगा ठीक है vertical padding अगर आप देना जाते हैं तो ठीक है लेकिन disable भी कर देते हैं नहीं करवाना यह आप लोगों के उपर depend करता है तो मैं इसको show करवा देता हूँ अपना इसके दो तीन option है above, behind और below अगर मैं above के उपर click करता हूँ तो यह देखिए कि यह box इसके नीचे चला जाएगा यह देखिए यह above के अंदर आ जाएगा और अगर below के उपर click करता हूँ तो अब क्या होगा कि यह आपका title वगरा उपर चला जाएगा यह featured image अंदर आ जाएगी and then so on आपके post लिखनी आ जाएगी behind जोंस है वो मैं ज्यादा तर use करता हूँ और इसको wide option है इसको stretch full के उपर click कर देता हूँ ताकि यह पूरे page के उपर stretch हो जाएगी यह देखिए तो यह कुछ ज्यादा effective लगती है उसके बाद featured image ratio को आप लोग छोड़ देजेगा अब यहाँ पे ना post के बाद footer area को मैं अगर show करवाता हूँ तो इसके अंदर आप लोगों को कुछ data देखने को मिल जाएगा यह वला ठीक है यह अब क्या होगा कि यह आपके box के अंदर adjust हो जाएगा अगर मैं इसको off करता हूँ तो यह देखिए यह अलग अलग show करवाएगा मैंने click किया यह देखिए यह बोक्स यहाँ पर खतम हो गया नीचे आपका data लग से show हो रहा है इसी तरह show post author box के ओपर भी मैं click करता हूँ तो यहाँ पर मुझे author box देखने को मिल जाएगा जो कि हमने अभी तक edit नहीं किया just admin यहाँ पर लिखावा आ रहा है इसको मैं center align करतूँगा तो यह देखें अब यह जोंस है center में आप लोगों को show हो रहा है एंड आप लोग इसको अपने तरीके से adjust भी कर सकते हैं नीचे आप लोगों को सारा section नजर आ रहा है यह sections आप लोग देख सकते हैं तब यह के लिए मैं इसको publish कर देता हूँ तो यह हमारी single post की customization हो गई है तो वाइस अब बारी आती है कि हमने अपना archive page जोंसा है वो edit करना है archive page क्या होता है archive page आपका blog page है जैसे कि यह नजर रहा है आप इसको भी edit कर सकते हैं कैसे यहाँ पर archive layout के अंदर आप लोग आ जाएंगे इसके अंदर आप लोगों को archive title layout in content above content सारे option देखने को मिलें मगर in content के उपर click करता हूँ तो यह देखिएगा क्या होगा कि आप लोगों का जो title है ना वो change ओकर in content आजएगा content के दरम्यान में आजएगा and like यह कोई अच्छा तरीका नहीं है आपकी post को present करने का या archive layout पे शो करवानेगा तो मैं इसको above content के उपर click करता हूँ ताकि यह जो आपका title layout है यह वाला blog यह आप लोगों का यहाँ पे अलग शो हो उसके पात इसको मैं standard ही रहने दूँगा archive title align को आप center ही रखेंगे already by default भी center ही है doesn't matter थीक है उसके बाद आप लोग यहाँ पे चीजें क्या-क्या शो करवाना चाते हैं breed crum को शो करवाना चाते है थीक है तो यहाँ पे आप लोगों की breed crum भी शो हो जाएगी जैसा के अभी मैंने ओन किया है तो यह ब्लॉग के नीचे या उपर मुझे यहाँ पर शो करवा देगा यहाँ पर देखिए इसने शो करवा दिया होम एंड ब्लॉग इसको मैं आफ कर देता हूं क्योंकि मुझे नहीं चाहिए नीचे हमारी आर्काइव लेयाउट आ रही है जो के नार्मल है नेरो है फुल विट है लेट साइड बार है राइट साइड बार है तो मैं इसको नेरो के उपर क्लिक करता हूं अभी यह फुल विट थी मैंने इसको नेरो के उपर क्लिक किया है कि अब यह नेरो हो जाएगी, नेरो में क्या होगा, कि यह दून आपस में थोड़े स्ट्रेच हो जाएगी, यह देखें, कुछ इस तरह कि आपको पोस्त नजर आ जाएगी, फुल विर्थ करते हैं, तो यह पूरे पीछ के उपर विर्थिस की आ जाएगी, राइट साइड ब आपको सारा कॉंटेंट आपलों का बोक्स शेप के अंदर आ रहा है, इसको आप अन बोक्स भी कर सकते हैं, अन बोक्स करेंगे तो यह देखें कुछ इस तरह नजर आ रहा है, बोक्स करेंगे तो यह बोक्स शेप बन जाएगी, कितने कॉलम आप शो करवाना चाहते हैं, त कॉलम करता हूं तो एक रो के अंदर तीन पोस्ट मुझे शो होंगी अभी दो पोस्ट शो हो रही है तो मैंने जैसे इसके ओपर क्लिक किया तो अब देखिए कि तीन पोस्ट शो होना शुरू हो गई है दो जो नसा है वो ठीक लाग रहा था इसके इलावा यहां पर आप सेट को मैं ओपन करता हूं तो यहां पर आप सैटिंग कर सकते हैं इसको चेंज कर सकते हैं जैसे के रीड मौर की जगा पर आप कर सकते हैं रीड आहेड ठीक है तो यहां पर रीड मौर की जगा पर रीड आहेड लिखा हुआ आ जाएगा तो आप इसकी लेबल चेंज कर सकते हैं script के अंदर आपको option देहने को मिल जाते हैं आप वो change कर सकते हैं meta आपको किस तरह show करवाना है आप लोगों कोई चीज show करवानी है वो कैसे करवानी है title, categories and so on ठीक है तो ये चीज़े हैं आप लोग जब food करेंगे तो आप लोगों को idea हो जाएगा so अब बारी आती है हमारे menu का, ये menu हमारा कुछ अच्छा नहीं लाग रहा है यहां पर मतलब proper तरीके से आपको show नहीं हो रहा home को पहले show होना चाहिए and बाकी चीज़ों को बाद में तो ये कुछ इस तरह अच्छा नहीं लाग रहा है तो अब हम इसको adjust करते हैं कैसे adjust करेंगे customize के अंदर मैं आ जाता हूँ sorry point line के अंदर आ जाता हूँ यहां पर menus के option के उपर मैं क्लिक कर दूँगा जैसे मैं menus के option के अंदर जाओंगा यहां पर आप लोगों का सारा menu नजर आ रहा है ठीक है यहां पर home है सारी चीज़े आप लोगों को चीज़े नजर आ रही है यह आप लोगों का menu है यह आप लोगों को locations नजर आ रही है तो by default यहां पर कोई menu generate नहीं हुआ हुआ तो मैं यहां पर क्लिक करता हूँ इसको मैं primary menu के उपर क्लिक कर देता हूँ primary, secondary, mobile, footer सारे के उपर save menu के उपर मैं क्लिक कर देता हूँ जैसे मैंने इसके उपर क्लिक किया अब यह menu जोंसे है इसकी location जोंसे है वो set हो गई है ठीक है तो मैं यहां पर क्या करता हूँ इन सारी को मैंने adjust कर लिया जैसे मैं adjust करना जाता हूँ save menu करके अब मैं जा कर देखता हूँ आया मेरा menu change हुआ है या नहीं हुआ तो wizard side के उपर क्लिक करता हूँ यह देखिए अब यह home services about contact blog प्रॉपर जिस तरीके से मैं चारा था हो गए मैं blog को उपर लेकर आता हूँ यहां पर about के drop down menu में मैं services को लेकर आता हूँ और save menu मैं क्लिक कर देता हूँ तो मेरा menu यहां पर adjust हो चुका है और अब मिझे यह proper नदर आ रहा है गाँ home, blog, about, contact about के services नीचे आ रहा है और इसके ओपर click मैं कर सकता हूँ तो basically यही चीज मुझे चाहिए थी तो मेरा menu यहां पर adjust हो गया अब जो बाकी चीज़े है ना के जैसे के आप लोगों ने यहां पर home page जो नसा है उसका text edit करना है यह चीज़ें edit करनी है तो अब हम इसके उपर आ जाते हैं तो हम अपने home page को edit करने के लिए यहां पर edit page के section पर जाएंगे edit page के section पर इसलिए जा रहे हैं कि यह सारे का सारा cadence blocks को use करके बनाया गया है तो इसलिए अब हम cadence block को use करते हुए ही इसको proper तरीके से edit करेंगे तो मैंने edit page के option को open किया है तो अभी मेरे पास यह option show करवा देगा तो अब हम देखते हैं कि layout roll layout सारी roll layout है और इनके अंदर section use किये गया है अगर मैं इनको expand करूं तो यह देखे section आ गया फिर उसके अंदर roll layout फिर section and so on आप लोगों कि सारी चीज़ें यहाँ पर use हो रही है तो यह इस तरहां काम का रहा है तो यह as a builder ही काम का रहे होते है right now हम यह सारी चीज़ें इसको मैं close कर देता हूँ यह चीज़ें edit करना चारे हैं जैसे कि यह wordpress advertising SEO लिखा हूँ है तो मैं इसके ओपर click करता हूँ यहाँ पर मैं लिखता हूँ learn और यहाँ पर मैं कर देता हूँ implement इसके बाद SEO की जगा पर मैं कर देता हूँ learn learn, implement, learn ठीक है simple और यहाँ पर मैं text change कर देता हूँ learn blogging for free simple मैं एक encouraging का text जो यहाँ पर show कर रहा हूँ ठीक है यहाँ पर get started का option है मैं इसके उपर click करूँगा तो यह एक button है यहाँ पर आप इसका link जो उनसा है वो edit कर सकते हैं जो कि मैं अपना link यहाँ पर लगा देता हूँ ओके यहाँ पर मैंने अपना link यहाँ पर राख दिया इसको apply कर देता हूँ तो अब यह मेरे YouTube चैनल के उपर redirect करवा देगा तो मैं button की setting यहाँ से कर सकता हूँ जैसे कि button 1 है ठीक है तो मैंने button 1 को किया है तो मैं इसको theme के साथ भी link कर सकता हूँ theme के साथ link करूँगा तो button कुछ इस तरह का show होगा default कर दूँगा तो जैसे by default मुझे नज़र आ रहा है यह इस तरह हो जाएगा, ठीक है, तो मैं इसको Ctrl Z कर देता हूँ, ठीक है, यह अब proper मुझे नदर आ है, और इसके अंदर मैं चेंजिंग करना चाहूँ, तो मेरे पास यहां पर सारे आप्शन आ रहे हैं, जैसे कि मैं इसका लिंक यहां से भी मैं एडिट कर सकता था, ठीक है, and font size मैं यहां से button का font size increase कर सकता हूँ, decrease कर सकता हूँ, it's totally up to me, button का size कितना रखना है, padding, सारे option मेरे पास आ रहे हैं, आप simply इनको click करके, इसके अंदर कोई भी changing करना चाहें, आप लोग कर सकते हैं, button 2 के अंदर मेरे पास learn more लिखा हूँ है, तो मैं इस learn more को भी change कर सकता हूँ इस text को मैं double click करता हूँ, यहां पर लिख देता हूँ, get started with blogging, same इसी तरह यह get started को मैं click कर देता हूँ, subscribe now, okay, अब मेरे यहां पर subscribe now, यहां पर get started with blogging आ रहा है, link भी आपके update हो सकते हैं, तो मैं इसको simply update के उपर click कर दूँगा, जैसे मैं update के उपर click करूँगा, तो मेरा home page zone सा है, वो totally base पे update हो कर मुझे show होने लग जाएगा, जैसे कि देखें, learn blogging for free लिखावा आ रहा है, learn, implement and earn, get started with blogging और subscribe now, आपके पास सारी changing होगी, same इसी तरह, मैं इसको यह जो by default role layout आ रही है, मैं इसको भी select करके इसके background settings में जाता हूँ, इसके background में मैं select image के उपर click करता और एक dummy image upload करता हूँ, so मैंने यहाँ पर एक image download कर ली unsplash.com से और मैंने इसको load कर लेता हूँ, यह मैं अपने background में लगाने लगा हूँ, ठीक है, इसके background में आएगा, मैंने यह media uploading पर लगा दिया, picture upload होने के बाद मैं इसको select के उपर click कर दूँगा, तो यह picture अब मेरी background के अंदर आ गई है, लेकिन अभी show नहीं हो रही, क्यों नहीं show हो रही, क्योंकि मैंने यहाँ पर color apply किया हुआ है, तो मैं यहाँ पर background overlay settings के ओपर जाओंगा, इसकी opacity को मैं 80% करता हूँ, जैसी मैंने 80% किया था, देखे, आपको background पर image show होना शुरू हो गई, ठीक है, तो यह background overlay settings जोन से हैं, यह आप लोगों की आ जाते हैं, तो मैं इसको around 75 कर देता हूँ, अब यह जो चीज है मुझे proper तरीके से show हो रही है, same नीचे आते हैं, यह image भी आप लोग चेंज कर सकते हैं, यह image आप लोग कैसे change करेंगे, इसके ओपर मैं click करता हूँ, और यहाँ पर by default ज इसके अधर, canva के अधर, design create कर लूगा, elements के अधर आ जाँगा, यहाँ पर मैं search करता हूँ, नीचे आ जाते हैं, नीचे मेरे पास frames आ रहे हैं, frames के अधर, see all के ओपर click करूँगा, यहाँ पर search कर लूगा, blue, ठीक है, blue click के search करूँगा, तो मेरे पास यहाँ पर देखे, different designs आ कर सकते हैं, यहाँ बहुत ज्यादा design आ जाएंगे, doesn't matter, आप लोग क्या काम कर रहे हैं, क्या नहीं, तो मुझे यहाँ पर एक design को choose करना है, तो let's suppose, मैं यहाँ यहाँ पर यह बड़ा design choose कर लेता हूँ, okay, something like this, यह वाला मुझे ठीक लाग रहा है, और इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ, यह आ गया, ठीक है, अब मैं pictures के अंदर जाकर, एक picture मैं यहाँ पर search कर लेता हूँ, जैसे wordpress, ठीक है, wordpress लिख के search करता हूँ, wordpress के regarding मेरे पास सारी pictures आ जाएंगी, या फिर blogging लिख के search करत हूँ, तो blogging के regarding मेरे पास images आ जाएंगी, तो let's suppose मुझे यह वाली image पसंद आती है, मैं इसको यहाँ पर drop and drag कर दूँगा, यह image यहाँ पर आ गई, इसको मैं कर लेता हूँ, hero section 1, और share के ओपर click करके मैं इसको download के ओपर click कर लूँगा, ठीक है, तो मैं इसको download के ओपर click किय यह मेरे पास image जोन सी है, download होकर आ जाएगी, इसको मैं आप यहाँ पर change करना चाहरा हूँ, तो simply मैं select करके यह image के icon के ओपर click करूँगा, और यहाँ पर मैं पास एक option advance image का भी आता है, जिसके अंदर आप जाकर इसको directly भी change कर सकते हैं, जैसे मैं advance image के ओपर click करूँगा, तो आप मेरे पास यहाँ पर यह edit image का option आ जाता है, तो मैं edit image के ओपर जाकर यहाँ पर वो अपनी image upload कर सकता हूँ, जैसे कि मैंने यह upload की and यहाँ पर मैं इसको select कर दूँगा, और यह image जोन सी है, यहाँ पर apply हो जाएगी, जैसे कि यह, ठीक है, अगर आप ऐसे नहीं करना चाह कैसे, अच्छा, आप मेरे पास यह जो image आ रही है, यह कुछ इस तरह की नदर आ रही है, तो आप लोग यहाँ पर नीचे option आएगा mask setting, अगर आप ने इसको advance image किया है, तो mask setting के अंदर आ जाएं, यहाँ पर आपको कुछ चीज़े मिल जाएंग, जैसे कि blue one, blue two and blue three, and आप देख सकते हैं कि यह mask नदर आ रहा है, even though आप custom mask के ओपर जाकर, कोई भी mask यहाँ पर select कर सकते है, लेकिन right now मैं इसको blob three के ओपर लेकर आता हूँ, और यह मुझे बिलकुल perfectly यहाँ पर लग रहा है, ठीक है, image के filter के ओपर जाकर, आप image का filter भी लगा सकते हैं, जैसे कि gray scale है, cpi, ठीक है, even though my toaster कर सकते हैं, यह totally आपके ओपर है, मैं none के ओपर click करता हूँ, अब यहाँ पर shadow settings आपको नदर आ रहे हैं, तो आप box shadow भी add कर सकते हैं, box shadow में क्या होगा, कि आपके box shadow add हो जाएगा, और drop shadow के अंदर क्या होगा, कि आपका simply यहाँ पर drop shadow add हो जाएगा, तो य आप लोगों के ओपर depend करता है, कि आप क्या चीज़ें करना चाहरे है, तो मैं इसका color यही रहने दूँगा, ठीक है, x-axis पर मैं इसको 2 point, y-axis पर 2 point, spread इसको 1 दे रहता हूँ, same इसी तरह drop shadow को भी मैं 2 by 2 कर देता हूँ, ताकि यह मुझे shadow यहाँ पर show हो जाए, okay, border अगर आ आड़री बता चुका हूँ कि कैसे edit कर सकते हैं, कोई भी text और इसको link कैसे कर सकते हैं, it's totally up to you, और इसकी मैंने movement भी change कर लिया, नीचे हमारा title आगे, अब यहाँ पर हैं मारे पास different icons, यह icons आप कैसे edit करेंगे, इसको मैं select करता हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास icon styles आ रहे हैं, यह apply कर सकता हूँ, यह apply कर सकता हूँ, यह and यह, it's totally totally up to me, कि मैं इसको कैसे use करना चाहरा हूँ, ठीक है, तो मैं यह example तर central line वाला use करता हूँ, central line के अंदर आ जाते हैं, जो services आप दे रहे हैं, वो select कर सकते हैं, यहाँ पर मेरे पास media setting के अंदर मैं आ जाता हूँ, icon नजर आ रहे हैं, यहाँ पर जाके आप icon change कर सकते हैं, totally आपका icon change हो गया, same उसी तरह text जो भी change करना चाहें, यहाँ पर कर सकते हैं, अब आप लोगों को पता चल गया कि आप basically किस तरह cadence block को use करते हूए, अपने proper हर एक चीज़ को edit कर सकते हैं, और उसको ready कर सकते हैं, बिलकुल easy way में, तो यह तो हमारा cadence block का start था और कुछ basic point of view मैंने बताया थे किस तरह आप अपने affiliate block का homepage starting से designing स्टार्ट कर सकते हैं, और किस तरह उसके उपर काम कर सकते हैं, तो अगर तो आप interested हैं, तो इन्शालला नेक्स वीडियो से हम proper cadence block को लेकर चलेंगे, और अपना एक खुद का theme from scratch develop करेंगे और उसको अपनी हर साइट के उपर use करने के लिए compatible बनाएंगे, अगर तो आप interested हैं, तो मुझे comment section में लाजमी बतायेगा, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो चैनल को subscribe कीजेगा, बेल आइकन को प्रेस share कीजेगा, इंशाला मिलते हैं, नेक्स वीडियो ने, तब तक के लिए दौाओं में याद रखिएगा, अलाहाफिज